हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल आज हम आपको एक ऐसा फेस पैक बताने जा रहे हैं जो हमारे स्कीन को इवन टोन करता है यह पिग्मेंटेड स्कीन के लिए बहुत ही यूश्फूल है यह होम रेमीडी है और यह किसी तरह से हाम नहीं करेगा कि इचन के सारी लेबल हो जाएगा और सबसे पहले हम हनी ले रहे हैं वन टी स्पून हनी है अनी एक नेचरल मॉस्चराइजर है यह स्कीन को नैरिस करता है स्कीन को हिल्दी बनाया रखता है लेमन जूस आड़ करेंगे लेमन जूस जो है वो नैचरल ब्लीचिंग एजेंट होता है ब्लैक स्पॉर्ट्स और डाक स्पॉर्ट्स को कम करता है और स्कीन को फैर करता है हम इसमें अराउन वन टी स्पून लेमन जूस ले रहे हैं अब हम इसमें टुमैटो जूस मिलाएंगे टुमैटो जूस पिग्मेंटेशन को हलका करता है और स्कीन को इवन टोन करता है हम यह टुम अब हम इसमें वन टी स्पून एलोवेरा जेल ले रहे हैं इसमें हम पतंजली सौंदारे एलोवेरा जेल मिला रहे हैं आप चाहें तो आप किसी भी ब्रैंड का एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं एलोवेरा जेल में बहुत ही मॉस्चराइजिंग और हाइडरेटिंग स्किल्स होती है जो कि आपके फेस को हाइडरेटेड रखता है यह बहुत ही इफेक्टिव होता है और इसका एक रिव्यू मैं अपने चैनल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक कर दूँगी आप प् प्रश्चे भी यूज कर सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी वाटरी है इसके लिए हम कॉट्ण बॉल का यूज करेंगे और इससे पूरे फेस पे हम वन लेयर यह पूरे लगाएंगे और हम चाहे तो इसकर सेकेंड लेयर भी इसकी उपर लगाया जा सकता है पूरी तरह से लगा लिया है इसको 20 मिनट तक इसको अपने फेस पेस जुगने दीजे इसके बाद हम इसे नॉर्मल वाटर से वाश कर लेंगे अच्छे रिजल्ट के लिए हमें सेवें डे तक इसको यूज करके देखना होगा इसको कॉमेंट करके बताये और अगर आपको य यह अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को बावाई